svagat hai apka hamari YouTube family tech content में। तो फाइनली आप जैसा कि देख सकते हैं Google Adsense pin मेरे अकाउंट का आ चुका है, यानी कि मेरे यूट्यूब चैनल का Google Adsense pin आ चुका है। सो आज की इस video में आपको सबसे पहले तो ये बताऊंगा कि ये कब तक आएगा और अगर नहीं आए तो क्या करेंगे हम और कैसे डालेंगे इसे और Google पिन कैसा होता है। और दूसरी चीज़, अगर जब आप अपना एड्रेस फिल करते हैं तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और कैसे किस तरीके से आपको एड्रेस फिल करना है, आज की इस video में ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। क्योंकि मैं इस चैनल पर कोई भी फेक वीडियो नहीं डालता, जितनी भी वीडियो डालता हूँ वो सारी की सारी ट्रस्टेड वीडियो डालता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये मेरा पूरा का पूरा एड्रेस है, ये मेरा नाम पड़ा हुआ है और यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर है। थोड़ा सिक्योरिटी के रीज़न की वजह से मैंने इसे हाइड कर रखा है। ये दो मोबाइल नंबर मैंने दे रखे हैं जिससे कि कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि मोबाइल नंबर नीचे डालने का आपको ऑप्शन तो आता है, लेकिन इस पर अगर आप यहाँ नहीं डालेंगे तो वो यहाँ पर प्रिंट होकर मोबाइल नंबर नहीं आएगा, जिससे कि जो आपका पोस्टमैन है उसे पता नहीं चलेगा। कई बार हो जाता है कि आपको, आप नई जगह हैं या शहर वगैरह में हैं तो बहुत सारे लोग हमें नहीं जानते हैं, बहुत कम लोग हमें जानते हैं, तो जिस वजह से उन्हें घर ढूंढने में दिक्कत आती है। और अगर पोस्टमैन को घर ढूंढने में दिक्कत आई तो वो आपका जो पार्सल है वो लेके भी नहीं आएगा, वो वापस ही कर देगा। तो ध्यान रखें, हमेशा मोबाइल नंबर ज़रूर डालें। यहाँ पे जैसे कि मैंने अपना नाम डाल रखा है, आप सन ऑफ भी डाल सकते हैं अपने पापा का नाम अगर आप गांव में रहते हैं तो, और शहर में रहते हैं तो भी डाल सकते हैं, और ना डालें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बशर्ते आपको मोबाइल नंबर ज़रूर देना होगा। मैंने दो मोबाइल नंबर दे रखे थे क्योंकि बाई चांस अगर मेरा पहला नंबर बंद है तो दूसरे नंबर पे कॉल आ जाए, क्योंकि मैं रिस्क लेना नहीं चाह रहा था, क्योंकि मेरे साथ कई प्रॉब्लम हुई थी, वो भी आगे मैं इस video में आपको डिस्कस करूँगा। यहाँ पे मैंने अपना एड्रेस डाला है, यहाँ लैंडमार्क डाल दिया, उसके बाद अपना शहर का नाम, डिस्ट्रिक्ट और जो मेरा स्टेट है, उसके बाद पिन कोड। पिन कोड ज़रूर डालें क्योंकि बिना पिन कोड के तो आपका जो पार्सल है वो आ ही नहीं सकता। अब इसे हम रिमूव करते हैं। ठीक है, अब ये रिमूव हो गया तो इसे ओपन करेंगे, कुछ इस तरीके से ये यहाँ पर लिखा हुआ आता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये Google पिन दिया है, ठीक है, और यहाँ पर लिखा है your Google AdSense person identification number pin, ठीक है, और किस तरीके से आप डालेंगे वो यहाँ पर दिया गया है, और यहाँ पर आपका AdsensePin दे दिया है। अगर ये AdsensePin कहीं खो भी जाता है, कहीं दूसरे के पास भी चला जाता है, तो परेशानी की कोई भी बात नहीं है, क्योंकि ये AdsensePin आपके जो अकाउंट है उसकी जो मेल आईडी है उससे ही लिंक होके आता है। तो अगर ये कहीं और डाला जाएगा तो ये काम नहीं करेगा, ये सिर्फ आपके लिए और इसे कोई मिसयूज़ नहीं कर सकता है, लेकिन बस इतना है कि आपको थोड़ा दिक्कत आएगी, आपको दोबारा से डालना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये कब तक आता है। तो कब तक के लिए आने के लिए ये आप 21 दिन तक आपके घर पर आ जाएगा। अगर ये 21 दिन तक आपके घर पर नहीं आता है तो आप दोबारा इसे री अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी, अगर आपको नहीं आता है तो आप दोबारा री अप्लाई कर सकते हैं, रीसेंड कर सकते हैं, उसमें नीचे ऑप्शन आता है रीसेंड करने का। तो चलिए मैं अपनी लैपटॉप स्क्रीन पर चलता हूँ, बाकी आगे के क्वेश्चन हम आगे की जो हमारी क्वेरी है वो। तो जैसा कि हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर आ चुके हैं, तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अपने एडसेंस में लॉगिन कैसे करेंगे। तो सबसे पहले लॉगिन एडसेंस में करने के लिए आप यहाँ पर आप एक आइकन देख रहे हैं, ये आइकन आपकी जो मेल आईडी है उस पर होगा, तो उस पर क्लिक करना होगा हमें, या फिर यहाँ पर नीचे भी आपको आइकन मिल सकता है, या फिर दोनों जगह मिल सकता है, आप कहीं भी क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मैनेज your Google account का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। उसके बाद थोड़ा सा वेट कर लेंगे क्योंकि पेज रीलोड होगा। अब आप देख सकते हैं अपने Google अकाउंट में आप लॉगिन कर चुके हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड में डाटा एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब नीचे स्क्रॉल करेंगे हम इसे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऐप एंड सर्विस का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, अब यहाँ पर आपको एडसेंस का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। अब आप अपने एडसेंस में लॉगिन कर चुके हैं। एडसेंस में लॉगिन करने के बाद आप देख सकते हैं, अब जैसे अगर आपने अपना आइडेंटिफिकेशन वेरिफिकेशन कर दिया होगा, उसके बाद अब ये Google Adsense pin आने का ऑप्शन मिलता है। तो अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक verify your address का, तो इस पर क्लिक करेंगे। अब इस पर नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट पिन डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, उसके नीचे सबमिट के बटन का ऑप्शन मिल जाएगा। अब साइड में आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक रिसेंड पिन का, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि ये रिसेंड पिन आप इसका यूज़ तब कर सकते हैं जब 21 दिन हो जाए, यानी कि तीन हफ्ते अगर कंप्लीट हो जाते हैं आपके, तो उसके बाद आप इसे यूज़ कर सकते हैं। उससे पहले आप इसे यूज़ नहीं कर पाएंगे और 21 दिन के बाद ही आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और कई बार, मतलब कितनी भी बार आप यूज़ कर सकते हैं, चार बार, पाँच बार, छः बार। और मैं अपना ही बता दूं तो मैंने कम से कम चार बार तो मैं खुद ही इसे यूज़ कर चुका हूं, क्योंकि मेरा पिन पता नहीं क्यों नहीं आ रहा था। लेकिन जब दोबारा मैंने अपना मोबाइल नंबर दोनों डाले, पहले मैं एक मोबाइल नंबर डालता था, बाद में मुझे अपने दोनों मोबाइल नंबर डाले और थोड़ा केयरफुली मैंने अपना ये जो एड्रेस है वो फिल किया, और एड्रेस फिल करने के बाद फिर मेरा इस बार Google पिन फाइनली आ चुका है। तो आगे बात करता हूँ मैं, अगर नहीं आता तो आप चार से पाँच बार आराम से इसे मतलब अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अब अगर हम बात करते हैं कि इस पिन को verify कैसे करते हैं, तो पिन verify करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे पिन डालने का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब इसके बाद हम देखेंगे अपना AdsensePin। तो AdsensePin जैसा कि मैंने आपको दिखाई दिया था, तो वो हम AdsensePin अपना यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद जैसे ही Google पिन हम टाइप कर देंगे, उसका सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे।
अब जैसा कि हमने ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है हमारा और एड्रेस वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो चुका है। सो इस तरीके से हम Google पिन को एंटर करेंगे और Google पिन एंटर करने के बाद अपना एड्रेस वेरिफिकेशन कर देंगे। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और टेक्निकल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल TechContent को SUBSCRIBE कर सकते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।